गाइज हमारे गेम के अंदर फाइनली Clash squad का न्यू रैंक सीजन आने वाला है। फिलहाल हमारे गेम में सीजन चौबीस चल रहा है, लेकिन कुछ ही दिनों के बाद इसका न्यू रैंक सीजन आ जाएगा सीजन पच्चीस। और गाइज इस न्यू रैंक सीजन पे आप लोग को बहुत सारे फ्री के रिवॉर्ड्स मिलने वाले। अब आप लोग को ये तो अच्छे से पता ही होगा, जब भी हमारे गेम के अंदर कोई भी नया रैंक सीजन आता है तो फ्री फायर वाले में काफी सारे रिवॉर्ड्स देते हैं। तो इस बार भी आप लोग को अच्छे अच्छे रिवॉर्ड्स मिलने वाले। कौन कौन से रिवॉर्ड्स होंगे वो मैं आप लोग को वीडियो के आगे दिखाऊंगा। और ये जो न्यू रैंक सीजन है Clash squad का, ये एग्जैक्टली आप लोग को कौन से टाइम पे देखने को मिलेगा उसके बारे में बताने वाला हूं, ठीक है। तो वीडियो में बहुत ही ज्यादा मजा आएगा और भी कुछ स्किल्स वगैरह के बारे में बात करेंगे, तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होगी वीडियो, ध्यान से देखना। और अगर आप लोगों ने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो। चलो यार करते हैं हम इस वीडियो को स्टार्ट।
चलो भाई।
ओके, सबसे पहले तो हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट गोल्ड रॉयल बंडल के बारे में। अगर आप लोग अभी गोल्ड रॉयल के अंदर आओगे तो यहाँ पर देखो फाइनली काउंटडाउन स्टार्ट हो चुका है। इकतालीस घंटों के बाद फाइनली आप लोग को न्यू गोल्ड रॉयल का बंडल देखने को मिलने वाला है। पहले के टाइम पे ऐसा नहीं था, जब भी हमारे गेम के अंदर ओबी का अपडेट आता था तभी हमें गोल्ड रॉयल का बंडल देखने को मिलता था, लेकिन अब गाइस बिल्कुल ही अलग कर दिया गया है। जैसे कि हमारे गेम के अंदर हर दो महीने पे ओबी का अपडेट आता है, तो भाई ओबी के अपडेट के बीच में ही आप लोग को गोल्ड रॉयल का बंडल देखने को मिलने वाला है। जैसे कि देखो अभी हमारे गेम में दो दिनों के बाद आप लोग को न्यू गोल्ड रॉयल का बंडल देखने को मिलेगा और जो ओबी का अपडेट है वो आप लोग को एक महीने के बाद देखने को मिलने वाला है, ठीक है। तो गाइस जो हमारा नेक्स्ट गोल्ड रॉयल होने वाला है वो काफी यूनिक होगा। और गाइस अभी हमारे गेम के अंदर फीमेल का गोल्ड रॉयल आया हुआ है, तो गाइस इसके बाद आप लोग को एक मेल का गोल्ड रॉयल देखने को मिलने वाला है, जो कि यार अभी आप लोग स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होगे, ठीक है। तो ये हमारा नेक्स्ट गोल्ड रॉयल का बंडल होने वाला है। आप लोग को ये वाला बंडल कैसा लगा वो आप लोग मुझे कमेंट के अंदर बताना। अगर मेरी ओपिनियन मानो तो भाई फ्री का बंडल है, इससे ज्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। मुझे तो उतना अच्छा नहीं लगा, लेकिन हाँ एकदम से बेकार भी नहीं है। फ्री का आइटम मिल रहा है, क्योंकि फ्री के गोल्ड से आप लोग को स्पेंड करना है, तो यार फ्री का आइटम इससे ज्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। तो आप लोग को बंडल कैसा लगा वो आप लोग मुझे कमेंट के अंदर बताना, ठीक है। अभी गाइस हम लोग बात करते हैं फाइनली Clash squad के न्यू रैंक सीजन के बारे में। अभी हमारे गेम के अंदर Clash squad का सीजन चौबीस चल रहा है, जो कि पांच दिनों के बाद खत्म होने वाला है। ये जो महीना है वो इकतीस का महीना होने वाला है। तो एक जून को फाइनली Clash squad का न्यू रैंक सीजन आप लोग को देखने को मिल जाएगा सीजन पच्चीस। और अगर एग्जैक्टली टाइमिंग की बात करें तो एक जून को दोपहर के ढाई बजे आप लोग को ये वाला न्यू रैंक सीजन देखने को मिलने वाला है, ठीक है। लेकिन गाइस मैं आप लोग को बता दूं, ढाई बजे से पहले दो बजे हमारे जो ये सीजन है ना वो क्लोज कर दिया जाएगा, ठीक है। मतलब आप लोग सीएस रैंक को नहीं खेल पाओगे आधे घंटे तक, दो बजे से लेकर ढाई बजे तक आप लोग सीएस रैंक को नहीं खेल पाओगे। लेकिन एक जून के ढाई बजे तक फाइनली आप लोग को न्यू रैंक सीजन देखने को मिल जाएगा। और आपने जो भी अभी तक रैंक अचीव किया है, जैसे कि अभी मैंने इलाइट मास्टर के अंदर पूरे दो सौ तीन स्टार कर रखे हैं, ठीक है। तो आपका जो भी रैंक होगा ना वो भाई आपका माइनस कर दिया जाएगा। तो अभी तो मैंने दो सौ तीन स्टार किया, लेकिन आप लोगों ने सीएस रैंक के अंदर कितने स्टार किया वो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर से बताना। जो भी आपका रैंक रहेगा वो फाइनली माइनस कर दिया जाएगा। अब कितना माइनस होगा वो मैं आप लोग को बताता हूँ। यहाँ पर आप लोग को ग्रैंड मास्टर पे क्लिक करना है, उसके बाद आप लोग को सिंपली से डिटेल्स के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है।
जैसे आप लोग इसके अंदर आओगे, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, मैं आप लोग को सीजन्स के अंदर ले जाकर दिखा देता हूँ। ये बी आर मोड का है, आप लोग क्लास कोड के अंदर जाना है, थोड़ा सा नीचे में स्क्रॉल करना है, ये हमारा सी एस मोड हो गया, ठीक है। अब आप लोग नीचे में इस साइड वाला जो आप लोग देख रहे हो ना, ये आपका करंट पोजीशन होगा और माइनस होने के बाद आपका इस साइड का रैंक होने वाला है। जैसे कि मैं आप लोग खुद का बता देता हूँ, मैंने ना दो सौ तीन स्टार कर रखा है इलाइट मास्टर के अंदर। तो अगर आप लोगों ने इलाइट मास्टर एक सौ पंद्रह स्टार से ज्यादा कर लिया है, एक सौ पंद्रह स्टार से लेकर नौ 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 स्टार, मतलब कितना भी स्टार कर लिया ना, तो आप लोग डायरेक्टली डायमंड फोर पे ही जाके गिरोगे, उससे ज्यादा आप लोग को रैंक नहीं मिलेगा, ठीक है। जैसे ही न्यू रैंक सीजन आएगा, आपका जो रैंक है वो डायमंड फोर पे जाकर गिर जाएगा। उसके बाद आप लोग आराम से रैंक पोस्ट कर सकते हो। बाकी आप लोग खुद से देख लेना कि आपका जो रैंक है वो कितना है और गाइज आपका कितना माइनस होने वाला है। आप लोगों को मैंने बता ही दिया, यहाँ पर आकर खुद से देख सकते हो। बाकी आप लोगों ने अभी तक सीएस रैंक के अंदर कितने स्टार कर रखे हैं वो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर से बताना। अब गाइज हम लोग फाइनली बात करते हैं रिवॉर्ड्स के बारे में कि यार कौन कौन से रिवॉर्ड मिलने वाले हैं। तो गाइज ये होने वाला है हमारा क्लैश स्क्वाड सीजन पच्चीस के रिवॉर्ड। सबसे पहले तो आप लोग को हीरोइक जाने पे ये वाला टॉप मिलेगा। ये एक मेल का टॉप है, इसको आप लोग फीमेल में यूज नहीं कर सकते हो। ये मेल बंडल का टॉप होने वाला है जो जिसके ऊपर हीरोइक का लोगो लगा हुआ है। ये आप लोग को हीरोइक जाने पे बिल्कुल ही फ्री का मिलेगा, तो काफी सही लग रहा है मुझे तो। अगर मैं अपनी तरफ से देखूं तो बहुत ही अच्छा बनाया गया है, ठीक है। बाकी आपकी मर्जी, अगर आप लोग को यूज करना है तो कर सकते हो, काफी अच्छा लग रहा है। ये वाला आप लोग को टॉप मिल जाएगा। उसके बाद आप लोग को एस वी डी का स्किन मिलने वाला है परमानेंट। इसके एट्रीब्यूट्स आप लोग साइड में देख पा रहे हो, काफी अच्छा सा मतलब नॉर्मल सा एट्रीब्यूट्स है, उतना कुछ खास नहीं है, लेकिन हाँ आप लोग को कलेक्शन के लिए आपके आपके पास एक एस वी डी का स्किन हो जाएगा, तो ये भी आप लोग को फ्री का मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप लोग को एक पैन का स्किन परमानेंट मिलने वाला है, इसके अंदर कोई भी एनिमेशन नहीं है, लेकिन हाँ कलेक्शन के लिए इसको भी आप लोग क्लेम कर लेना, ये भी आप लोग को नेक्स्ट सीजन बिल्कुल ही फ्री का मिल जाएगा। उसके बाद गाइस आप लोग को एक सरबोर्ड का स्किन मिलने वाला है जिसके अंदर बहुत ही अच्छा सा एनिमेशन डाला गया है, तो ये वाला सरबोर्ड का स्किन भी मिल जाएगा, बहुत मस्त लग रहा है। और उसके बाद आप लोग को मिलने वाला है अवतार एंड गाइस बैनर, ठीक है। तो हीरोइक का अवतार देख सकते हो, मास्टर का अवतार वगैरह देख सकते हो, तो ये सारे आप लोग को अवतार बैनर मिल जाएंगे। तो यही थे सीएस रैंक के सीजन पच्चीस के रिवॉर्ड्स जो कि मैंने आप लोग को दिखा दिया। अब गाइस हम लोग एक्स्ट्रा रिवॉर्ड्स की बात करें तो आप लोग को बिल्कुल ही फ्री में एक यू एम पी का स्किन मिलने वाला है। कुछ लोगों को लगता है कि भाई यहाँ पर जो यू एम पी का स्किन है ये एम पी फाइव का स्किन है, लेकिन मैं आप लोग को बता दूं ये एक यू एम पी का स्किन होने वाला है। आप लोग नीचे में नाम देख सकते हो, ठीक है। हालांकि ये एम पी फाइव के टाइप का बनाया गया है, तो काफी सारे लोगों को लगता है कि भाई ये एम पी फाइव है, लेकिन ये एक यू एम पी का स्किन है जिसके अंदर आप लोग को डबल रेंज और सिंगल डैमेज मिलता है, कतई जहर होने वाला है। और ये एम पी फाइव का स्किन सॉरी यू एम पी का स्किन आप लोग को बिल्कुल ही फ्री का मिलने वाला है, ठीक है। लेकिन उसके लिए एक कंडीशन है कि आप लोगों का हीरोइक कंप्लीट होना चाहिए, ठीक है। मतलब कि देखो मैंने बैटल रॉयल के अंदर अभी तक तीन सीजन आया, तीनों सीजन के अंदर मैंने मास्टर दो सीजन के अंदर किया है और अभी तो हीरोइक पे हूं। आप लोग का भी कम से कम बैटल रॉयल के अंदर तीन बार हीरोइक होना चाहिए, जैसे कि मैंने यहाँ पर तीन बार हीरोइक कंप्लीट कर रखा है। और गाइस क्लैश स्क्वाड के अंदर भी तीन बार कम से दो बार कम से कम हीरोइक होना चाहिए, ठीक है। मैंने दोनों बार इलाइट मास्टर किया है, लेकिन आपका दोनों बार हीरोइक कम से कम होना चाहिए। उसके बाद तो आप लोग कितना भी रैंक रख सकते हो, ग्रैंड मास्टर में भी जा सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन कम से कम आपका जो मिनिमम रैंक है वो हीरोइक होना चाहिए। तो गाइस अभी मैंने टोटली पांच सीजन के अंदर हीरोइक कंप्लीट किया और ऊपर में मेरा हीरोइक काउंट जो है यहाँ पर पांच हो चुका है। अब गाइस जो हमारा नेक्स्ट क्लैश स्क्वाड का सीजन आएगा जो कि एक जून को आने वाला है, मैंने आप लोग को बताया एक जून को जैसे ही सीएस रैंक का न्यू सीजन आएगा ना, तो उस टाइम पे मैं जैसे ही हीरोइक कंप्लीट करूंगा तो यहाँ पर मेरा छह काउंट हो जाएगा, ठीक है। हीरोइक जो है वो मेरा छह काउंट हो जाएगा। उसके बाद मुझे फाइनली ये वाला यू एम पी का स्किन मिल जाएगा।
और ये मुझे ही नहीं भाई आप लोग को भी फ्री का मिल जाएगा क्योंकि ये सभी के लिए। तो आप लोग जैसे ही मतलब सी एस रैंक का न्यू सीजन आता है आप लोग उसके अंदर हीरोइक चले जाना, और अगर आप लोगों ने पहले भी हीरोइक कंप्लीट किया होगा तो आपका भी छह काउंट हो जाएगा और आप लोग यहाँ से यू एम पी का स्किन बिल्कुल ही फ्री में क्लेम कर लेना है, ठीक है। तो ये भी बहुत ही कमाल की चीज़ है, आप लोग इसको भी क्लेम कर लेना। साथ ही साथ गाइस मैं आप लोग को बता दूं हमारे गेम के अंदर एक इवेंट भी आया है जो कि यार हीरोइक कैरी अप करके है, तो काफी सारे बंदे इस इवेंट को कंप्लीट नहीं कर पा रहे, तो ये ना आप लोग Clash स्क्वाड के अंदर कंप्लीट करना है, ठीक है, जो कि एक जून को स्टार्ट होने वाला है दोपहर के ढाई बजे। जब हमारे गेम के अंदर Clash स्क्वाड का न्यू सीजन आ जाएगा ना तो उस टाइम पे आप लोग Clash स्क्वाड को स्विच करना और गाइस Clash स्क्वाड के अंदर इस मिशन को कंप्लीट करना, जहां पर आप लोग को यहां से बिल्कुल ही फ्री का बंडल मिल जाएगा, ठीक है। तो Clash स्क्वाड के अंदर इस मिशन को आप लोग कंप्लीट कर लेना। फिलहाल काफी सारे लोग का बी are ranked के अंदर कंप्लीट नहीं हो रहा है, काफी हार्ड लग रहा है, तो आप लोग Clash स्क्वाड के अंदर ट्राई करना, ये जो मिशन है वो आपका इजीली कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। बाकी तो मैंने आप लोग को न्यू रैंक सीजन के बारे में सारा कुछ बता ही दिया है। होपफुली आप लोग को वीडियो काफी ज्यादा पसंद आया होगा। वीडियो पसंद वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर देना और चैनल को याद से सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि यार Clash स्क्वाड का कैरेक्टर स्किल कॉम्बिनेशन मैं लेकर आने वाला हूँ, वीडियो बना रहा हूँ, तो आप लोगों का वो वाला वीडियो मिस ना हो जाए तो सब्सक्राइब कर लेना। बाकी बस आज के इस वीडियो के अंदर इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Till then take care, bye bye.